नमस्कार, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और आप देख रहे हैं Midcap Masala. और इस शो में हम फोकस करेंगे Midcap Stocks में, वहां पर किस तरह का एक्शन दिखाई दे रहा है उस पर आगे चर्चा करेंगे और साथ ही रणनीति क्या होनी चाहिए Midcap Stocks में, इस पर भी आगे हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले नजर डाल लेते हैं बाजार पर और आज आ, काफी उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। आ, हमने देखा था कि बीच में बाजार 22,400 के ऊपर भी निकले थे, एक अच्छी रफ्तार पकड़ी थी, लेकिन उसके बाद फिर एक गिरावट आई और 22,300 के भी नीचे फिसल चुके थे, लेकिन फिर से एक रिकवरी लौटी और अब निफ्टी करीब सवा परसेंट ऊपर है, बाईस हज़ार तीन सौ अस्सी के पास कर रहा है कारोबार। वहीं बैंक निफ्टी में भी निचले स्तरों से एक अच्छी रिकवरी देखने को मिली है और अभी भी लाल निशान में है, लेकिन निचले स्तरों से एक रिकवरी आई है बैंक निफ्टी में भी। निफ्टी में चढ़ने वाले शेयरों पर अगर नजर डालें तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि आज सबसे ज़्यादा मजबूती है TCS में, अभी फिलहाल दो परसेंट ऊपर है। HDFC Bank भी आज लीड कर रहा है, दो परसेंट की मजबूती यहाँ पर है। Ltimindtree, Eicher, Maruti Suzuki, ये कुछ स्टॉक्स हैं जो कि अच्छी मजबूती के साथ कारोबार कर रहे हैं। वहीं गिरने वाले शेयरों पे सिप्ला, आईटीसी, अदानी एंटरप्राइजेस, एसबीआई और बजाज ऑटो में आज दबाव देखने को मिल रहा है। आ, लेकिन ओवरऑल अगर मार्केट देखेंगे तो काफ़ी कमजोरी है यहाँ पर और हर एक गिरने वाले शेयर, हर एक चढ़ने वाले शेयर के सामने लगभग छह स्टॉक्स ऐसे हैं जो कि कमजोरी के साथ कारोबार कर रहे हैं। तो ब्रॉडर मार्केट में हम देख रहे हैं कि मिड कैप और स्मॉल कैप शेयरों में काफ़ी ज़्यादा कमजोरी देखने को मिल रही है। आपके सामने क्विकली रखते हैं बाजार के इस वक्त की बड़ी बातें और बाजार में उतार चढ़ाव बना हुआ है। निफ्टी बाईस हज़ार चार सौ के पास कर रहा है कारोबार और वहीं बैंक निफ्टी की बात करें तो दिन के ऊपरी स्तर से 500 अंकों की गिरावट यहां पर देखने को मिल रही है, लेकिन निचले स्तरों से यहां पे भी अच्छी रिकवरी है। HDFC Bank और रिलायंस से बाजार को सपोर्ट। वहीं मिड कैप स्मॉल कैप में बड़ी गिरावट और इंडेक्स डेढ़ परसेंट नीचे आज कारोबार कर रहा है। वहीं प्राइमरी मार्केट में भी एक्शन बना हुआ है। आज से पॉपुलर व्हीकल्स का आईपीओ भी खुला है और आगे हम चर्चा करेंगे कि यहाँ पर किस तरह का रिस्पांस देखने को मिल रहा है। लेकिन इस ऐसे में प्राइमरी मार्केट में भी एक्शन भरपूर है। आ, हम देख रहे हैं कि निफ्टी और बैंक निफ्टी में उतार चढ़ाव बना हुआ है, लेकिन मिड कैप और स्मॉल कैप इंडेक्स की बात करें तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कमजोरी है और करीब डेढ़ डेढ़ परसेंट की गिरावट इस वक्त देखने को मिल रही है। आ, अगर इंडेक्स स्पेसिफिक एक्शन देखेंगे तो आईटी और चुनिंदा फाइनेंस और प्राइवेट बैंकिंग स्टॉक्स चल रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ रियल्टी, सरकारी बैंकों में और मेटल में आज हम दबाव देख रहे हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और ऐसे में मिड कैप में किस तरह का एक्शन है एक बार इस पर भी नजर डाल लेते हैं और फोकस करते हैं उन स्टॉक्स में जहां पर कि मिड कैप में बड़ा एक्शन देखने को मिल रहा है। तीन विंडो के जरिए हम आपको दिखाएंगे वो स्टॉक्स जो कि एक्शन में है। के फिनटेक के स्टॉक में आज तेजी है, माफ़ कीजिएगा दबाव है। और यहाँ पर कुछ ब्लॉक डील हुई है, करीब दो परसेंट इक्विटी के सौदे हुए हैं, जिसके चलते आज यहाँ पर दबाव देखने को मिल रहा है। वहीं Indiamart जेफरीज की बुलिश रिपोर्ट आई है और उसके चलते शेयर में आज तेजी, खरीदारी की राय के साथ तीन हजार चार सौ रुपए का लक्ष्य यहाँ पर देख रहे हैं। आ, कुछ ब्रोकरेज रिपोर्ट। और वही Spicejet को लेकर भी खबर आ रही है, उसके बाद हमने देखा कि सात परसेंट तक टूट गया था ये स्टॉक। मैनेजमेंट में कुछ बड़े इस्तीफे देखने को मिले हैं। सीओओ अरुण कश्यप और सीसीओ शिल्पा भाटिया ने इस्तीफा दे दिया है। इसके चलते आज हम देख रहे हैं कि Spicejet भी टूट रहा है। आगे और भी जानकारी लेंगे इस खबर से जुड़ी, आ, लेकिन आ, आ, इन स्टॉक्स में रणनीति क्या होनी चाहिए ये हम अपने आ, कुछ एक्सपर्ट से समझने की कोशिश करेंगे। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मानस जायसवाल, मानस जायसवाल डॉट कॉम से, और सबसे पहले उनसे जान लेते हैं अगले तीन घंटे का trade. Manas ji, thank you so much ET Now Swadesh को समय देने के लिए। तो बाजार पर नजर डालें, आज काफी उतार चढ़ाव दिखाई दे रहा है, लेकिन उसके सामने मिड कैप पर और स्मॉल कैप इंडेक्स हम देख रहे हैं कि सुबह से ही कमजोर है। तो पहले तो बाजार पर अपना व्यू दीजिए, इस समय कहाँ पर फोकस रहना चाहिए और ये जो भी करेक्शन मिल रहे हैं थोड़े बहुत, क्या इसमें खरीदारी के मौके ढूंढें या फिर थोड़ा कॉशियस रहें इस, इस समय मार्केट में?
नमस्कार पूजा जी। तो देखिए, जो वीकनेस है वो ब्रॉडर मार्केट में ज्यादा है। अगर हम इंडेक्स लेवल पे देखें तो ऐसी बहुत बड़ी गिरावट देखने को नहीं मिली है और निफ्टी में अभी भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट 22,200 पे है। तो जब तक 22,200 के ऊपर निफ्टी ट्रेड करता रहे, आई थिंक इंडेक्स की अगर या हैवी वेट्स की बात करें तो आप वहां पर बने रह सकते हैं। 22,200 के नीचे स्टॉप लॉस लगाइए। हालांकि अब फ्रेश खरीदारी के मौके तभी होंगे जब 22,450 के ऊपर निफ्टी निकलेगा, उसके ऊपर आपको 300-400 पॉइंट की तेजी देखने को मिलेगी। तो फ्रेश खरीदारी 22,450 के ऊपर करेंगे, लेकिन जो एग्जिस्टिंग लॉन्ग पोजीशन है वहां पर आप बने रह सकते हैं 22,200 के स्टॉप लॉस के साथ। हैवी वेट्स के साथ रहना बेहतर रहेगा। अगर आप स्टॉक स्पेसिफिक भी प्ले करें तो हैवी वेट्स के, के साथ रहना बेहतर रहेगा। मिड कैप और स्मॉल कैप से थोड़ा सा दूर रहे तो बेहतर रहेगा।
ठीक है, तो ये है सलाह इन स्टॉक्स पर। फिलहाल मिड कैप स्मॉल कैप से दूर रहिए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चल चुके हैं ये स्टॉक्स, तो इनसे फिलहाल दूर रहिए क्योंकि हम पिछले कुछ समय से देख रहे हैं यहाँ पर करेक्शन हावी है। और लार्ज कैप स्टॉक्स के साथ आप फिलहाल जा सकते हैं और हम देख रहे हैं कि आज वहाँ पर अच्छी मजबूती भी बनी हुई है। एक खबर भी चल रही है आपके स्क्रीन पर, वो भी आपके लिए दिखा देते हैं। यहाँ पर ट्रेडर्स के लिए एक खबर, एनएससी कैश और डेरिवेटिव ट्रांजैक्शन चार्ज में एक परसेंट की कटौती कर सकता है। तो यहाँ पर जो ट्रेडर है, निवेशक हैं, उनके लिए एक अच्छी खबर है कि यहाँ पर चार्जेस में कुछ कटौती देखने को मिल सकती है। ये एजेंसीज के हवाले से खबर आ रही है, तो ये एक अपडेट आपके लिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अब स्टॉक स्पेसिफिक चर्चा शुरू करते हैं। लेकिन मानस, उसके पहले आपसे समझना चाहेंगे स्टॉक स्पेसिफिक रणनीति आप क्या देख रहे हैं?
तो देखिए, दो स्टॉक में रिकमेंडेशन है, दोनों में बाय रिकमेंडेशन है। पहला तो इंडिगो में, जहां पर कल 50 डे मूविंग एवरेज पे स्टॉक ने सपोर्ट लिया और क्लोजिंग बेसिस पे हमें एक ब्रेकआउट देखने को मिला, वॉल्यूम्स बेहतर थे। आई थिंक ये रैली कंटिन्यू हो सकती है। इंडिगो में खरीदारी करने की सलाह रहेगी बत्तीस सौ पच्चीस के स्टॉप लॉस से खरीदारी करिए, टारगेट तैंतीस सौ पचहत्तर चौंतीस सौ रुपए तक के इंडिगो में हो सकते हैं। और दूसरा स्टॉक जो मेरी नजर में है वो Asian Paints का है। देखिए यहाँ पर भी अगर हम पैटर्न देखें तो Asian Paints ने बॉटम बनाया है अभी दो तीन दिन पहले। टेन डे मूविंग एवरेज के ऊपर कल ट्रेड कर रहा था, आज भी पूरे दिन टेन डे मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है। आ, मेरा समझना है कि इस बार ये ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज को भी रीगेन कर लेगा। तो Asian Paints में खरीदारी करनी है, ट्वेंटी एट सेवेंटी फाइव का स्टॉप लॉस लगाइए, ट्वेंटी नाइन फिफ्टी तक के टारगेट्स पॉसिबल है।
ओके, तो ये दो स्टॉक्स अच्छे लग रहे हैं। कमजोरी वाले बाजार में भी Asian Paints देखिए ऊपर है, 2950 के लक्ष्य के लिए आप यहाँ पर तेजी करके चल सकते हैं। और इंडिगो भी अच्छा लग रहा है, यहाँ पर भी आप तेजी करके चलिए। कल से ही स्टॉक में हम देख रहे हैं कि खबर के चलते एक्शन बना हुआ है, आ, कुछ बड़े फंड हाउसेस की बाइंग भी यहाँ पर देखने को मिली है और अब 3375 के टारगेट के लिए आप एंट्री ले सकते हैं। आज ढाई परसेंट ऊपर ये स्टॉक कारोबार कर रहा है। तो इंडिगो और Asian Paints, ये दो स्टॉक्स पर नजर रखिए। अब आगे बढ़ते हैं और मिड कैप में और कहां पर एक्शन दिखाई दे रहा है खबरों के चलते और इसके अलावा बजिंग स्टॉक्स कौन-कौन से हैं ये एक बार देख लेते हैं। हमारे साथ आशीषा जुड़ चुकी हैं पूरा अपडेट लेकर। आशीषा बताइए।
जी हाँ, सबसे पहले Oracle Financial सर्विसेज की बात करते हैं तो मार्केट में कमजोरी है, लेकिन उसके बावजूद स्टॉक में करीब करीब डेढ़ से दो परसेंट का अपमूव आज के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल रहा है। कंपनी की जो पेरेंट कंपनी है ओरेकल, उसने अपने नतीजे रिपोर्ट किए और वो नतीजे काफ़ी अच्छे थे। रेवेन्यूज़ में करीब करीब सात परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिली ईयर ऑन ईयर बेसिस पर यूएसडी और कांस्टेंट करेंसी टर्म्स में। और मैनेजमेंट की जो कमेंट्री आती हुई नजर आई डील विंस को लेकर, वो भी काफ़ी पॉजिटिव है, जिसके चलते Indian listed entity Oracle Financial Services में भी आज तेजी देखने को मिल रही है। ऑफ हाइस पर है स्टॉक, करीब करीब चार परसेंट ऊपर था, मॉर्निंग के हाई से गिर चुका है, लेकिन उसके बावजूद डेढ़ परसेंट की बढ़ोतरी। इसके अलावा जुआरी इंडस्ट्रीज की बात करते हैं, कंपनी ने बड़े समय के बाद अपना इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन अपलोड किया एक्सचेंजेस पर और काफ़ी कंपनी के काफ़ी एम्बिशियस प्लान्स है मोनेटाइजेशन को लेकर। उनका मानना है कि एसेट मोनेटाइज करके कंपनी डीलेवरेज करना चाहता है, अपनी डेट लेवल्स घटाना चाहता है, हाई ग्रोथ एरियाज पर कंपनी फोकस करना चाहता है। इसके साथ ही साथ sugar, power, financial services, EPC services और रियल एस्टेट, इन सब सेगमेंट्स में कंपनी की सब्सिडरीज है। और सरप्राइजिंगली इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन में इन सब आर्म्स का टोटल देखें तो करीब करीब चार हज़ार करोड़ के आसपास आता है और कंपनी का मार्केट कैप केवल हज़ार करोड़ है। इसी के चलते वैल्यूएशन कैचअप होता हुआ नजर आया और स्टॉक में नौ से दस परसेंट का अपमूव आज के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिला। इसके अलावा Sterling & Wilson की बात करते हैं तो स्टॉक लोअर सर्किट में है, फाइव परसेंट की लोअर सर्किट में लॉक हो चुका है।
रिपोर्ट्स के हवालों से खबर मिल रही है कि कंपनी की जो प्रमोटर एंटिटी है शापूरजी पालनजी एंड कंपनी, वो अपना स्टेक घटाना चाहती है। हमने इंडिपेंडेंटली वेरीफाई नहीं किया, रिपोर्ट्स बेस्ड न्यूज़ आती हुई नजर आई। 12% स्टेक है उनका कंपनी में और कंपनी प्रमोटर एंटिटी स्टेक घटाना चाहती है, तो नेगेटिव न्यूज़ फ्लो जिसके चलते स्टॉक में आज गिरावट देखने को मिल रही है। इसके अलावा कुछ और गेनर्स और लूजर्स की बात करते हैं मिड कैप स्पेस में, तो मिड कैप गेनर्स में Balkrishna Industries का नाम है। इसके अलावा Torrent Power और AB Capital, AB Capital में तो एक एक्विजिशन आया जिसके चलते स्टॉक आज ग्रीन में ट्रेड कर रहा है। इसके अलावा लूजर्स की बात करें तो top three mid cap losers में पतंजलि, Indian Bank और प्रेस्टीज एस्टेट्स जैसे कुछ स्टॉक्स का नाम है। पीएसयू बैंक्स में काफ़ी गिरावट देखने को मिल रही है, तो Indian bank, UCO bank, Maharashtra bank जैसे कुछ स्टॉक्स है जिसमें आज काफ़ी गिरावट है। और IT stocks, in fact IT index एक अकेला इंडेक्स है जो आज ग्रीन में ट्रेड कर रहा है, तो TCS, Infosys, LTImindtree जैसे कुछ काउंटर्स है जो आज तेज़ी के साथ ट्रेड कर रहे हैं।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आशीष आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। तो IT share वो एक चुनिंदा सेक्टर में से एक है जहां पर कि अच्छी तेजी देखने को मिल रही है। वहीं दूसरी तरफ सरकारी बैंकों में आज दबाव है और इसके अलावा स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन भी हमने आपके सामने रखे। अब इसमें सबसे पहले शुरुआत करते हैं के फिनटेक से। चार परसेंट आज ये स्टॉक टूटा है और आज निफ्टी 500 इंडेक्स का टॉप लूजर भी है ये स्टॉक। लगातार चार दिनों से हम देख रहे हैं कि दबाव बना हुआ है और अभी भी देखिए 600 के आसपास ये स्टॉक इस वक्त कारोबार कर रहा है। कुछ ब्लॉक डील भी हुई है यहाँ पर और माना जा रहा है कि कोटक महिंद्रा बैंक की तरफ से कुछ बिकवाली यहाँ पर देखने को मिली है। मानस जी, क्या व्यू बन रहा है आपका इस स्टॉक में?
देखिए, वीकनेस के साइन तो चार दिन पहले ही आ गए थे जब 660 के लेवल्स को स्टॉक ने ब्रीच किया था, जहां पर ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज था और लगातार stock lower top lower bottom बना रहा था। आज एक गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली है, उस गैप डाउन में फिफ्टी डे मूविंग एवरेज के नीचे स्टॉक फिसला है। आई थिंक वीकनेस बढ़ सकती है, 575 तक के भाव देखने को मिल सकते हैं, लेकिन वहां पर ध्यान रखिए, अगर वहां पर आपको रिवर्सल देखने को मिले तो शायद वो एक अपॉर्चुनिटी होगी खरीदारी करने की, तो वहां पर ध्यान रखेंगे। अगर वहां पर बाइंग देखने को मिले तो खरीदारी की जा सकती है, बट फिलहाल के लिए अवॉइड करिए तो बेहतर रहेगा। अभी तक का स्ट्रक्चर निगेटिव लगता है।
ठीक है, तो स्ट्रक्चर नेगेटिव है, एंट्री करने की भी सलाह यहाँ पर नहीं दी जा रही है स्टॉक में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और रुक करते हैं हमारे अगले सेगमेंट का, ऑप्शन के चैंपियंस। हमारे साथ अब फिनवर्सिफाई की ध्वनि पटेल मौजूद हैं। Dhwani, thank you so much समय देने के लिए। बताइए क्या रणनीति होगी आपकी तरफ से?
गुड आफ्टरनून आज का हमारा ऑप्शन का ट्रेड यहाँ पे जो रहेगा वो Ambuja Cements पे रहेगा। Ambuja Cements में ओवरऑल यहाँ पे डेली चार्ट स्ट्रक्चर जो है वहाँ पे एक वीकनेस देखने को मिल रही है। सिक्स हंड्रेड का जो एक इम्पोर्टेंट लेवल था यहाँ पे वो स्टॉक ने आज नीचे की तरफ ब्रीच करा है। तो हम यहाँ पे 590 का पुट ऑप्शन जो है वो खरीद के चलेंगे। 590 का पुट ऑप्शन आपको 15 से साढ़े पंद्रह रुपए के बीच में इसको खरीदना है। टारगेट इसका है जो 23 से 25 रुपए का रहेगा और स्टॉप लॉस आपको 11 रुपए का लेके चलना है। लॉट साइज इसका अठारह सौ का है, तो उस हिसाब से आपका अधिकतम मुनाफा यहाँ पे जो है वो अठारह हजार का हो सकता है और अधिकतम नुकसान है वो सात हजार दो सौ तक का हो सकता है।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया ध्वनि आपका ये रणनीति देने के लिए। तो दो परसेंट नीचे है स्टॉक, यहाँ पर आप पाँच सौ नब्बे की पुट खरीद सकते हैं और लक्ष्य तेईस से पच्चीस रुपए का, जिसमें कि अधिकतम मुनाफा आपको अठारह हज़ार तक का हो सकता है। एक रिस्क डिस्क्लोजर भी चला देते हैं आपके लिए सेबी के तरफ से, जो कि कहती है कि अगर आप ऑप्शन में ट्रेड कर रहे हैं तो संभल के ट्रेड कीजिए, क्योंकि ज़्यादातर लोगों को यहाँ पर नुकसान होता है। कुछ और भी स्टॉक्स पर चर्चा कर लेते हैं। इसमें Indiamart इंटरमेश, यहाँ पर भी अच्छी तेज़ी है, स्टॉक चार परसेंट ऊपर है। जेफरीज की खरीदारी की राय आई थी इस पर और जो लक्ष्य देख रहे हैं वो तीन हज़ार चार सौ का देख रहे हैं स्टॉक में, Indiamart इंटरमेश में। आज स्टॉक में देखें तो करीब चार परसेंट की मजबूती इस शेयर में देखने को मिल रही है। मानस, आपकी क्या राय होगी आज ये जो तेज़ी आ रही है उसमें करंट लेवल पर एंट्री करने की सलाह देंगे?
नजरिया बड़ा है, तीन से छह महीने का नजरिया है, तो ये सही स्तर है जहाँ पर आप खरीदारी कर सकते हैं। आपके जो स्टॉप लॉसेस हैं वो ट्वेंटी फोर फिफ्टी के नीचे रहेंगे और टारगेट बड़े सेट करिए करीब करीब तीन हजार, तीन हजार पचास के, क्योंकि अगर आप वीकली चार्ट पे जाएँगे तो वहां पर एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन रहा है जिसका नेकलाइन अट्ठाईस सौ रुपए के आसपास आता है। तो अट्ठाईस सौ रुपए के लेवल्स ब्रीच होंगे तो उसके ऊपर दो सौ, ढाई सौ रुपए की तेजी और देखने को मिलेगी। तो इन्वेस्टमेंट के तौर पे अच्छा पिक है। जहां तक बात ट्रेडिंग की है, अगर आपके पास लॉन्ग पोजीशन है तो स्टॉप लॉस छब्बीस सौ का लगाइए और ऊपर की तरफ सत्ताईस सौ पच्चीस तक के टारगेट्स पॉसिबल है।
हम्म ठीक है, तो अभी फिलहाल मीडियम टर्म में सत्ताईस से सत्ताईस सौ पच्चीस तक के लेवल्स यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं, तो होल्ड करने की सलाह। थोड़ा और समय आप देंगे तो तीन हज़ार के ऊपर के लेवल्स भी आ सकते हैं, जो कि जेफरीज की रिपोर्ट में आ, ये वो देख भी रहे हैं कि चौंतीस सौ के लेवल्स यहाँ पर आ सकते हैं। आ, अब एक बार राय ले लेते हैं Spicejet पर। मानस जी, आज सात परसेंट नीचे है ये स्टॉक, कुछ बड़े मैनेजमेंट का एग्जिट यहाँ पर देखने को मिला है, जिनके पास ऑलरेडी है, क्या उन्हें भी अब एग्जिट कर लेना चाहिए स्टॉक से?
तो देखिए बिल्कुल निकलना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर अगर आप वीकली चार्ट पे जाएंगे तो स्टॉक ने कंफर्मेशन दिया है लोअर टॉप लोअर बॉटम्स का, डेली चार्ट पे इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेजेस के नीचे फिसला है और आप उम्मीद कर सकते हैं यहाँ पर अगर, अगर वीकनेस बढ़ी तो शायद आपको अड़तालीस तक के भाव भी देखने को मिलेंगे। तो आज नहीं, अगर कोई एक रिकवरी देखने को मिले और अट्ठाईस साठ तक के भाव देखने को मिले तो वहां पर निकलने की कोशिश करिए और अब फ्रेश खरीदारी तभी करें जब स्टॉक 65 के ऊपर निकलने की कोशिश करे।
हम्म ओके, तो ये है सलाह Spicejet पर। आ, अब रुक करते हैं हमारे अगले सेगमेंट का, मिड कैप के महारथी।
और मिड कैप के महारथी शेयर बताने के लिए हमारे साथ हैं प्रॉस्पेरिटी एडवाइजर्स के Raghavendra Kedia ji. Raghavendra ji thank you so much समय देने के लिए। बताइए कौन सा स्टॉक है आपके रडार पर?
Good afternoon Pooja ji, good afternoon ET Now Swadesh का टीम। मिड कैप स्पेस में हमारा पहला स्टॉक रहेगा नाइल लिमिटेड। ये कंपनी लेड बैटरी मैन्युफैक्चरिंग और खासकर पे लेड बैटरी रिसाइकलिंग में है। हमें लगता है इसका जो ईपीएस आ रहा है वो करंटली फुल ईयर ईपीएस 160 का आएगा, तो एक इस पे कंजर्वेटिव पी मल्टीपल अगर 11 का देंगे तो 1760 का टारगेट आता है एक साल की अवधि के लिए। 40% का अपसाइड नाइल लिमिटेड में मिल सकता है। ये पहला स्टॉक रहेगा मिड कैप में। और दूसरा स्टॉक मिड कैप स्पेस से रहेगा royal orchid hotel limited ROHL। ये करंटली 370 के भाव पर है। हमें लगता है इसका एक साल का लक्ष्य 520 का रहेगा। कंपनी काफी अच्छा कर रही है in terms of higher room rentals, higher occupancy rate. ROHL एक एसेट लाइट मॉडल की तरफ मूव हो रहा है। करंटली कंपनी का full year EPS earning per share जो कहते हैं वो तेरह रुपए का हो रहा है और अगर इस पे एक 40 का पी मल्टीपल देंगे तो 13 इंटू फोर्टी एक 520 का लक्ष्य आता है Royal Orchid होटल में एक साल की अवधि के लिए 40% की अपसाइड संभव है। ये हमारा दूसरा स्टॉक रहेगा मिड कैप स्पेस में। Thank you.
Okay, thank you Raghavendra ji आपका ये रणनीति सुझाने के लिए। तो ध्यान रखिएगा दोनों स्टॉक में जो आपको होल्डिंग पीरियड दिया जा रहा है वो एक साल का है, आपको एक साल के लिए रुकना होगा तब वो लेवल्स आएंगे। थोड़ा पेशेंस के साथ समय दीजिए। Royal Orchid एक पहला स्टॉक है और नाई लिमिटेड सत्रह सौ साठ के लिए, और दोनों को आपको एक साल के लिए होल्ड करना है। मौजूदा स्तर पर खरीदारी करने की सलाह हमारे एक्सपर्ट की तरफ से। राघवेंद्र जी, मानस जी, आप दोनों का ही बहुत बहुत धन्यवाद समय देने के लिए आज और तमाम स्टॉक्स पर अपनी रणनीति भी सुझाने के लिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और एक और खबर का रुख कर लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज गुजरात में कई प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया। इसी कड़ी में मारुति के हंसलपुर प्लांटों को भी हरी झंडी दिखाई गई। गुजरात के इस प्लांट से मारुति तीन लाख कार ट्रेन के जरिए देश के अलग-अलग हिस्सों में भेजेगी। इसको लेकर हमारे सहयोगी सुमित चतुर्वेदी ने कंपनी के ईडी राहुल भारती से खास बातचीत की। आइए आपको सुना देते हैं।
मारुति सुजुकी पहली ऐसी कंपनी, ऑटो कंपनी बना है भारत में, जहां पे ये जो गाड़ियां हैं अंदर प्लांट के अंदर से ही ट्रेन में ला दी जाएंगी, डाली जाएंगी और कंट्री में भेजी जाएंगी, बाकी जगह भेजी जाएंगी। सो इसको इन प्लांट रेलवे साइडिंग कहते हैं। पहला प्रोजेक्ट है, पर क्या खासियत इसकी और है और क्या इसका एक्सपेंशन होगा, इसके बारे में बातचीत के लिए हमारे साथ है mister Rahul Bharti, executive director of Maruti Suzuki. Rahul ji, शुक्रिया बातचीत के लिए। पहले ही हमें बताइए कि कैसे इससे फायदा होगा आपको, बचत होगी फ्यूल की और कार्बन इमिशन भी लोअर होंगे।
हम्म।
सो uh, अगर हम जो हमारा ट्रांसपोर्टेशन है कार्स टू डीलरशिप्स पूरे देश में जो डीलरशिप्स हैं या एक्सपोर्ट के लिए हम जो शिप में गाड़ियाँ भेजते हैं, अगर ये इनलैंड ट्रांसपोर्टेशन हम रोड की बजाय ट्रेन में शिफ्ट करते हैं तो इसके बहुत फ़ायदे हैं। सबसे पहले एक ट्रेन में इतनी गाड़ियाँ आती हैं जितनी 40 ट्रक में आती हैं और एक ट्रक ट्रिप करीब 1600 किलोमीटर एवरेज रन करता है। तो आप ये मानिए कि चौंसठ हज़ार किलोमीटर का ट्रक ट्रिप सेव करता है एक ट्रेन चलाने से, तो इतना मल्टीप्लायर इफेक्ट है। तो अगर हम ये करें तो साल में जैसे हमारी ये तीन लाख की कैपेसिटी का साइडिंग बना है, इससे हम साल में पचास हज़ार ट्रक ट्रिप बचा कम कर पाएंगे। उन पचास हज़ार ट्रक ट्रिप्स में करीब साढ़े तीन करोड़ लीटर डीजल जो यूज़ होता है वो कम हो जाएगा और हमारे देश में ऑयल इंपोर्ट का बर्डन जो इकोनॉमी पर है वो वो कम होगा। और क्योंकि ईंधन का कंबशन कम होगा तो फिर सी ओ टू एमिशन भी कम होगा। साल में करीब 1650 मीट्रिक टन सी ओ टू एमिशन कम होगा।